हेलो दोस्तों तो फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल में। एंड आज की वीडियो में मैं बताऊंगा visual Studio Code का सेटअप। हम सब अगर जो भी इस चैनल का जो भी व्यूअर्स प्रोग्रामिंग की तरफ है, जो भी कोडिंग वगैरह की तरफ जा रहा है, तो उसके लिए Visual Studio Code एक बहुत ही बेस्ट टूल है और आजकल तो सभी यूज़ करते हैं। एक टाइम था जब हम यूज़ करते थे नेटबीन्स के आईडी, पाईचार्म के आईडीज़ वगैरह, बट आज के टाइम पे, इस टाइम पे Visual Studio Code एक आईडी तो नहीं है, लेकिन फिर भी एक बहुत ही बेहतरीन कोड एडिटर बोल सकता हूँ मैं उसको, ठीक है। अभी तो इस वीडियो में मैं यही Visual Studio Code को मैं इंस्टॉल करूंगा और विजुअल स्टूडियो के साथ किस तरह से काम करना है उसके कुछ कुछ सेटअप एंड कुछ एक्सटेंशंस जो बहुत ही काम के एक्सटेंशन है एंड मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, वो मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं सर्च कर लेता हूँ Visual Studio Code. अभी ये गलती मत करना, कुछ लोग करते हैं, ये है Visual Studio Code और एक और चीज़ होती है वो है विजुअल स्टूडियो। तो इन दोनों में ये जो विजुअल स्टूडियो आईडी यहाँ पे देख रहे हो ये और Visual Studio Code, ये दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एंड uh, दो लाइन में अगर मैं बताने के लिए ट्राई करूँ तो जो Visual Studio Code है वो बस एक नोटपैड है, लेकिन बहुत ही सुपर एडवांस नोटपैड है, ठीक है। और जो Visual Studio Code है वो एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट किट है। तो इसके अंदर विजुअल स्टूडियो के अंदर अपन बहुत कुछ कर सकते हैं। मुझे खुद तीन साल हो गए विजुअल स्टूडियो में काम करते करते एंड आज भी उसके नए नए फीचर्स मुझे मिलते जा रहे हैं। हालांकि उसकी इतनी ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन फिर भी Visual Studio Code, Visual Studio नहीं डाउनलोड करना है, Visual Studio Code करना है हमें, ठीक है। तो ये मत करना, ये करेंगे, ओके। एंड इसके और डिफरेंसेस है जो मैं बाद में बताते जाऊंगा, लेकिन अभी अपन इस पे फोकस करेंगे Visual Studio Code पे। तो विजुअल स्टूडियो सर्च किया, अभी यहाँ पे आ गए पहले सर्च रिजल्ट में, एंड उसके बाद हमें डाउनलोड करना है विंडोज़ विंडोज़ वाला वर्जन। कोई लिनक्स यूज़ करता है तो वो यहाँ से कर सकते हैं, मैक के लिए यहाँ पे कर सकते हैं, बट I am sure अगर कोई लिनक्स या मैक यूज़ करता है तो वो ऑलरेडी इतना एडवांस होगा कि वो खुद कर सकते हैं। विंडोज़ के लिए यहाँ पे ऐसे करना है, जैसे आप ये करोगे डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। एंड मेरा स्पीड थोड़ा ठीक ठाक है तो बहुत जल्दी डाउनलोड हो रहा है, आपको थोड़ा टाइम लग सकता है तो कोई बात नहीं, चिल करिए जब तक डाउनलोड होता है तब तक, ओके। ओके, यहाँ पे मेरा ये विजुअल स्टूडियो का फाइल डाउनलोड हो चुका है, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये भी इंस्टॉल होने के लिए स्टार्ट हो जाएगा। एंड इंस्टॉलेशन का प्रोसेस बहुत सिंपल है, बहुत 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 सिंपल है। मैं ये क्लोज कर देता हूँ क्योंकि अब डाउनलोड हो चुका है। ये पढ़ लो जितना टाइम लगता है, ये सब पढ़ लो फटाफट। ये देखो मैं जितना फास्ट पढ़ रहा हूँ उतना ही फास्ट पढ़ो। उसके बाद I accept the agreement करना है, उसके बाद नेक्स्ट करना है। ये सब के साथ छेड़खानी नहीं करना है, बस नेक्स्ट करना है। जो जैसा दिख रहा है कुछ नहीं, बस नेक्स्ट। ये सब भी कुछ नहीं करना है, अगर चाहिए तो ये कर सकते हो, ये और ये ओपन कोड विथ, ये दोनों चीज़ कर लो। एंड बाकी के चीज़ें ऐसी ही नेक्स्ट कर दो, ओके। और एक डेस्कटॉप आइकन भी ले लेते, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, इंस्टॉल। अब ये इंस्टॉल हो जाएगा, बहुत टाइम नहीं लगता, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। और क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया था कि विजुअल स्टूडियो बस एक नोटपैड है, लेकिन ये एक सुपर एडवांस नोटपैड है। अभी अगर मैं यहाँ पे नोटपैड ओपन करूँ, ठीक है, अभी ये नोटपैड है, इसमें मैं बोलूँगा कि कोड लिखो, तो कोड लिखना पॉसिबल है, लिख सकते हैं। मैं लिख दूंगा import Java dot U T I L, अब जो भी है जावा में पता नहीं, बट हाँ कर सकते हो। फिर कर सकते हो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, बहुत मेहनत हो जाएगा। में स्ट्रिंग ए आर जी एस, ठीक है, बहुत बहुत काफ़ी काफ़ी मेहनत हो जाएगा एक एक चीज़ करने के लिए। लेकिन यही चीज़ें हैं जो आपको विजुअल स्टूडियो कोड में बहुत ईजिली कर सकते हो। एंड ये एक एक चीज़ टाइप नहीं करना पड़ेगा, ये ब्रैकेट्स ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ें के लिए हम ये यूज़ करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड। अब ये इंस्टॉल हो चुका है, मैं इसको लॉन्च कर लेता हूँ। अब लॉन्च होने के बाद विजुअल स्टूडियो का जो ये है, यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, क्योंकि मैंने इस पर ऑलरेडी काम किया था तो मुझे यहाँ पे दिख रही रिसेंट में। अगर नहीं होगा तो आपको एक ब्लैंक सा चीज़ दिखेगा यहाँ पे, कुछ भी ऑलरेडी सेटअप नहीं होगा, एकदम ब्लैंक होगा। तो ये है फर्स्ट टाइम जब आप विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन करते हो। एंड ओपन करने के बाद कुछ नहीं दिखता है, बस ऐसा। अब हम इसको थोड़ा सा समझते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में क्या क्या है। ये आप जो भी देखते हो ये आपका एक्सप्लोरर है, ये सर्च वाला बार है, ये है सोर्स कंट्रोल। अगर चाहिए तो गिट को हम ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। बाय द वे मैंने गिट पे एक थोड़ा छोटा सा इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाया था, अगर देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। यहाँ पे डिबग, अगर कोई कोड को डिबग करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं, मैं दिखाऊंगा बाद में जब हम आ, मैं प्रोग्रामिंग के क्लासेस वाले वीडियोस बनाऊंगा ना, तब मैं उसमें बताऊंगा। और ये है एक्सटेंशन, ये एक मार्केट प्लेस है, इसमें हम बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत अलग अलग चीज़ों को हम ऐड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। और इस विजुअल स्टूडियो कोड जिस जो ऑलरेडी बहुत एडवांस्ड है उसको और एडवांस बना सकते हैं। उसके बाद ये सब बहुत ही स्टैंडर्ड चीज़ें हैं, इसमें उतना ज़्यादा एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है। अब जैसे ही मैं विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल करता हूँ तो जो मेरा सबसे पहला काम होता है वो है आ, ये व्हील को सर्च करना है और ये माउस व्हील जूम तो मैं एनेबल कर देता हूँ। तो ये करता क्या है कि अगर मैं सपोज़ करो कि मैं एक, चलो मैं दिखाई देता हूँ, मैं एक फ़ोल्डर ओपन कर लेता हूँ। तो फोल्डर को मैं ओपन यहाँ पे क्रिएट करता हूँ एक फोल्डर, ठीक है, वी एस डेमो मैंने ओपन कर लिया, सेलेक्ट कर लिया। अब विजुअल स्टूडियो कोड इस फोल्डर के लिए ओपन हो चुके हैं। अब मैंने यहाँ पे एक फ़ाइल बना दिया हेलो वर्ल्ड।
Hello world dot T X T मैंने बना दिया और इसके मैं अंदर में जो भी लिखूँ ना I am I am Rajesh. अब मैं चाहूँ तो कंट्रोल के साथ इसको जूम इन जूम आउट कर सकता हूँ। तो वही, ये वही था। आ, वो व्हील वाला जो सेटिंग्स हमने अभी चेंज किया वो इसी के लिए था। उसके बाद जो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट वाला काम है वो है वर्ड रैप। अब वर्ड रैप होता है इसमें क्योंकि वो सिर्फ एक बार करके भूल जाना होता है, तो toggle word wrap. Word wrap का मतलब ये है कि मैं बहुत कुछ अगर मैं लिख दूंगा ना तो ये अपने आप सेकंड लाइन पे आ जाते हैं, राइट, अपने आप सेकंड लाइन पे आ जाते हैं। यही अगर मैं वर्ड रैप ना करूँ तो ये व्यू में गया, टॉगल वर्ड रैप ना करूँ तो ये मुझे यहाँ से ऐसे स्क्रॉल करना पड़ेगा, जो कि बहुत ही वेस्ट है। ओके, मैं फिर से ये दूसरी सेटिंग है। उसके बाद आ जाता है थीम्स की। मुझे ये थीम सच बोलूँ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता है, तो उसके लिए मैं चेंज करता हूँ सबसे पहले थीम। थीम के लिए हम जाएंगे कहाँ पे, यहाँ पे एक्सटेंशंस में, और इसमें मैं सर्च करूँगा मटेरियल। ओके, थीम के साथ साथ ये एक आइकॉन मटेरियल आइकॉन है, आइकॉन थीम है, वो भी इंस्टॉल करना है। और उसके साथ आता है ये, ये दोनों ही चीज़ों को इंस्टॉल कर लेना है। इससे होता ही है कि जो मटेरियल थीम आइकॉन थीम से ये होता है, आपकी जो फाइल्स को है वो इस तरह से आइकन मिल जाता है। अगर मैं कोई पाइथन का बनाऊँ file hello dot P Y, तो देखो आ, कितना मस्त आइकॉन पाइथन का दिख रहे हैं। बस यही फ़ायदे हैं। एंड अभी हाँ, ये थीम थीम आ गया है, तो मुझे थीम में जो पसंद है वो है ये वाला। ये थीम मुझे काफ़ी अच्छा, एकदम क्लीन और नीट और पॉलिश्ड है। आप अपने स्वाद अनुसार जो भी थीम पसंद है वो चूज़ कर लो, कोई टेंशन नहीं। ओके, इसके बाद चीज़ आ जाती है जो मेरा सबसे ये है, अभी ये कोई फीचर ऑलरेडी इनबिल्ट है, इसके लिए कोई मेहनत नहीं करना है, बट अगर एच टी एम एल डेवलपमेंट कर रहे हो ना तो ये बहुत काम आएगी। अभी सपोज़ ये मेरा एच टी एम एल का एक फ़ाइल है, इसमें अगर मुझे एक एच टी एम एल का पूरा हेड, बॉडी, टाइटल ये सब अगर करना है तो कितना टाइम लग जाएगा, लेकिन visual Studio Code में ये एक फीचर है। मैं ये एक्सक्लेमेशन मार्क करूँगा ना और ये एमेट एब्रीविएशन दिख रहे हैं, इस पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये बॉयलर प्लेट मेरे लिए जनरेट हो जाते हैं। इसको हम बोलते हैं एमेट। एमेट के एक और फ़ायदा है कि अगर मुझे सपोज़ कि मुझे एक एच वन टैग क्रिएट करना है जिसका आईडी होगा हेडिंग वन, तो मैं ऐसे कर सकता हूँ।
और मैं भी जैसे एंटर करूँगा देखो हेडिंग बन गया। अभी सपोज़ मुझे आ, तीन एंकर टैग्स चाहिए, ए इंटू थ्री मैं करूँगा तो मुझे तीन एंकर टैग्स मिल जाएंगे, ठीक है। ऐसे इससे बहुत से फीचर्स हैं एमेट के जो बहुत काम आते हैं। जो अगर एच टी एम एल डेवलपमेंट करें तो सिर्फ चीज़ें बहुत फास्ट हो जाती है। ये आप नोटपैड में ज़िंदगी में कभी नहीं कर पाते। इसके बाद आ जाता है कुछ ये है कुछ एक्सटेंशन है जो मैं बहुत यूज़ करता हूँ, बहुत रेगुलरली यूज़ करता हूँ। उसमें से पहला है लाइव सर्वर, ये वाला। ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया इसलिए शायद यहाँ पे दिख रहा है, बट हाँ इस वाले को इंस्टॉल कर लो। कितने ग्यारह मिलियन से भी, हाँ ग्यारह मिलियन से भी ज़्यादा इसके इंस्टॉल से, तो काफ़ी बेस्ट है। अभी इसका फ़ायदा क्या है वो मैं बता देता हूँ कि सपोज़ मैंने इसको ऐसे ओपन विथ लाइव सर्वर करना है तो अब ये जो अपना एच टी एम एल का कोड है वो ब्राउज़र में रन होना चालू हो जाएगा। अब मैं इसमें जैसे ही कुछ भी ऐड करूँगा, जैसे कि ये हेडिंग है, इसमें मैं लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड, मैंने हेलो वर्ल्ड लिखा और मैं इसको अभी फाइल को जैसे ही कंट्रोल एस करके सेव करूँगा, ओके ये हेलो वर्ल्ड है, ओके मैं जैसे ही फिर से सेव करूँगा वो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड हो जाते हैं। तो रियल टाइम चेंजेस और एच टी एम एल डेवलपमेंट करना है तो ये वाला जो एक्सटेंशन है लाइव सर्वर, ये बहुत काम आते हैं। उसके बाद है जो मुझे बहुत यूज़ करता हूँ वो है ये, और क्या हो गया इसको, ओके उस एक्सटेंशन का नाम है ब्रैकेट पेयर कलराइज़र। हाँ ये कमाल का, बहुत ही सिंपल बट बहुत ही इफ़ेक्टिव एक्सटेंशन है ये। अब मैं बताता हूँ कि ये करता क्या है। सपोज़ अगर मैं जावास्क्रिप्ट में कोडिंग करता हूँ ना, स्क्रिप्ट फंक्शन हेलो, हाँ ये दिख रहा है कलरफुल ब्रैकेट्स, और मैं जिस यहाँ पे जैसे क्लिक करूँ तो मुझे ये येलो कलर की लाइन से पता चल जाता है कि ये फंक्शन कहाँ पे जा रहा है कहाँ पे नहीं। इसके अंदर मैं अगर चाहूँ तो इफ़ का इफ़ का मैंने एक स्टेटमेंट डाल दी, दिख रहा है पर्पल कलर का जो ब्रैकेट्स मिल रहे हैं क्लोजिंग वाला। ये जब बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है ना तो उसके अंदर बहुत हेल्पफुल मिल, बहुत हेल्प मिलता है, बहुत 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 बहुत, ठीक है। तो बहुत हेल्प मिल जाता है कि हाँ ये मेरा कौन सा ब्रैकेट कहाँ का है कहाँ का नहीं है। अगर मैं इसको हटा दूँ तो मुझे पता चल जाता है कि इस वाले का ब्रैकेट तो यहाँ पे क्लोज हो रहा है बट ये येलो वाले का कहाँ पर है, तो इससे मैं गेस लगा सकता हूँ कि हाँ यहाँ पे येलो वाला मिलेगा ऐसा। मैं फिर बाद में ये येलो वाला इसे बंद कर सकता हूँ। ओके, अभी इसके बाद आता है जो मेरा दूसरा फेवरेट एक्सटेंशन है वो है रेस्ट, रेस्ट क्लाइंट उसका नाम है। सर्च कर लेते हैं एक बार।
ओके, ये वाला है, मैं इंस्टॉल करता हूँ। अभी अगर कोई एच टी एम एल का डेवलपमेंट करता है, फ्रंट एंड में है, तो ये तो उसके बहुत ही काम का है, बहुत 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 काम का है। अभी इसका एग्जांपल मैं उतना अच्छी तरह से यहाँ पे ना दे पाऊँ क्योंकि इसके लिए एक as a A P I testing के लिए करना पड़ेगा। तो कोई भी फाइल बना लो, जैसे कि my dot H T T P, ज़रूरी नहीं है मैं फाइल कोई आ, कोई भी बना सकता हूँ, बट बस यहाँ पे करने के लिए। और इसको मैं एक ये कर दूँगा, एक यू आर एल दे दूँगा। अब ये मेरी वेबसाइट है तो मैं आ, मैंने मेरे वेबसाइट का ही नाम दिया है। अब अब मुझे ना ये वाले आ, आ, इस वाले यूआरएल को एग्जीक्यूट करके देखना है कि इसका मतलब चल कैसे रहा है, या फिर मुझे देखना है कि मेरा कॉन्टैक्ट पेज चल रहा है कि नहीं। टी ए, इसके लिए मैं काम कर सकता हूँ, यहाँ पे है एंड रिक्वेस्ट, तो ओके सो मेरा कॉन्टैक्ट पेज नहीं है, यू एन ओके, मैंने कॉन्टैक्ट की स्पेलिंग गलत कर दी थी। ओके, रिस्पॉन्स में मुझे ओके आ गया, मतलब हाँ मेरा कॉन्टैक्ट पेज सही सही सलामत चल रहा है और ये सब कुछ तो कंटेंट से पेज के, तो ठीक है। यही ये मुझे बहुत सही लगता है। इसमें अगर चाहिए तो हम गेट पुट जो रिक्वेस्ट है वो भी फॉर्म कर सकते हैं। एंड इसके ट्यूटोरियल्स के लिए आप ये ये फॉलो कर सकते हो। ये तो अगर मुझे कोई पोस्ट वाला टेस्टिंग करना है, एपीआई टेस्टिंग करना है, तो मैं ऐसे कर सकता हूँ और बहुत क्विक हो जाता है। जैसे देखा यहाँ पे मैंने बस यूआरएल लिखा और मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। मुझे अगर दूसरे लिंक्स को चेक करना है, जैसे कि मुझे फेसबुक चेक करना है, तो मैं कर सकता हूँ। अभी फेसबुक चेक करने का मतलब नहीं बनता, क्योंकि अगर, अगर, अगर आपको फेसबुक चेक करना है तो डायरेक्ट ब्राउज़र में भी कर सकते हो। बस यहाँ पे ये है कि मैं मान लो कि मैंने खुद का कोई वेबसाइट क्रिएट किया है, खुद का एक एपीआई क्रिएट किया है, तो उसको अगर मुझे टेस्ट करना है तो मुझे ब्राउज़र खोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं visual Studio Code के अंदर ही कर सकता हूँ। अभी अगर मुझे यहाँ पे इसको करना है तो मैं कैसे करूँगा? ओके, अभी मुझे यहाँ पे सेंड का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है? सेंड का तो मुझे आता है। ओके, फिर देखते हैं वाले में क्या होता है। नहीं, ये सिर्फ राजेश को कर रहे हैं। ओके, कभी कभी नहीं आता ना ऑप्शन, तो इसके लिए एक दूसरा तरीका है। उसके लिए करते हैं कमांड, कमांड मतलब ये कंट्रोल शिफ्ट पी और यहाँ पे करना है सेंड, सेंड सर्च करना है, तो यहाँ पे सेंड रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। फिर क्लिक करोगे तो सेंड हो जाएगा। चलिए यहाँ पे करना है सी ए फेसबुक डॉट कॉम को select, control shift P send.
और इस बार जो सेंड हुआ है वो है हुआ है फेसबुक पेज का। तो ये वाला लिंक इस बार एग्जीक्यूट हुआ है। तो आ, शायद मैंने कुछ तो गड़बड़ की जिसकी वजह से ये सेटिंग्स अभी थोड़ा सा मैसअप हो गई बट हाँ ये सब कुछ मेरे ये थे क्या बोलते हैं एक्सटेंशंस और कुछ फीचर्स थे visual Studio Code के जो मुझे मैं बहुत पसंद करता हूँ मैं बहुत यूज़ करता हूँ और मैं चाहता था कि आप लोग भी यूज़ करो। और मैं जो डार्क थीम है वो मैं हमेशा यूज़ नहीं करता हूँ कभी कभार मैं लाइट थीम भी यूज़ करता हूँ तो कोई मुझे जेल में मत डालना प्लीज़ ठीक है? मैं अभी यहाँ पे मैं स्विच कर लूँगा लाइट थीम के लिए। तो मटेरियल का लाइट थीम कौन सा है? हम्म, ये ठीक लग रहा है, ये उतना डार्क नहीं, ये ठीक लग रहा है। ओके, तो यही था मेरा छोटा सा वीडियो Visual Studio Code के ऊपर। जाओ इंस्टॉल करो, टाइम पास करो, मज़े करो, और मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से आता हूँ कुछ तो और लेके, ठीक है? तब तक के लिए मज़े करो, बाय।